अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयाँ हैं, काले दाग धब्बे निशान हैं, बहुत ज़्यादा आपकी चेहरे पर पिंपल एकने की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा मुहासे हो गए हैं, दाने निकल आए हैं, या फिर आपकी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा काले निशान हो गए हैं, झाइयाँ दिखने लगी हैं स्किन पर, ये face pack यदि आप यूज़ करते हैं, multani mitti में कुछ चीज़ें मिलाकर यदि आप लगाते हैं तो ये आपके चेहरे से पिंपल मुहासों को तो दूर करेगा, साथ में आपकी स्किन पर ग्लो भी लाएगा, पिंपल को आने से रोकेगा, क्योंकि ये ठंडा होता है, ये झुर्रियों को भी दूर करता है, स्किन को टाइट बनाता है। तो multani mitti में यदि आप ये चीज़ें मिलाकर यदि हफ्ते में दो से तीन बार लगा लेते हैं तो चेहरा एकदम क्लीन हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, स्किन को टाइट करता है। multani mitti हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, चेहरे पर ग्लो लाती है, पिगमेंटेशन को तो दूर करती है, साथ में आपकी स्किन यदि बहुत ज़्यादा डल हो गई है, धूप में जाने से आपकी स्किन पर सन टैनिंग हो गई है, सनबर्न हो गया है, स्किन पर बहुत ज़्यादा डलनेस दिख रही है, स्किन पर जलन हो रही है, ईचिंग हो रही है, तो ये सारी प्रॉब्लम को दूर करने में हेल्प करती है, क्योंकि ये ठंडी होती है और जिनको पिंपल एकने की प्रॉब्लम होती है उसको भी दूर कर देती है multani mitti. तो आपको लेना है multani mitti, आप इसका पाउडर भी बना सकते हैं। तो मैंने multani mitti पाउडर बनाकर स्टोर करके रखा है, तो मैंने एक चम्मच multani mitti पाउडर लिया है। यदि आप इसको नेक पर भी अप्लाई करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ले सकते हैं, दो चम्मच multani mitti पाउडर। तो मैंने एक चम्मच लिया है। इसके बाद में मैंने इसमें ऐड किया है चंदन पाउडर। चंदन पाउडर ठंडा होता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है, झाइयों को दूर करता है, चेहरे पर ग्लो लाता है। एल्प्स गुडनेस का मैंने चंदन पाउडर लिया है। और ऐड की है मैंने अम्बा हल्दी। अम्बा हल्दी या फिर आप कस्तूरी हल्दी ले सकते हैं। हल्दी एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक होती है, स्किन को निखारने का काम करती है, पिगमेंटेशन को दूर करती है, चेहरे पर ग्लो लाती है। नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड की है ग्लिसरीन। यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें ग्लिसरीन ज़रूर ऐड कर लें। यदि आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है और आप face pack लगाना चाहते हैं ये वाला, तो आपको इसमें या तो ग्लिसरीन ऐड करनी है या फिर आप इसमें ऐड कर सकते हैं दही, या फिर आप इसमें ऐड करें कच्चा दूध। तो मैंने इसमें ऐड की है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को निखारती है, ग्लो लाती है, हमारी स्किन पर चमक लाती है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है उनके लिए भी और जिनकी स्किन नॉर्मल है उनके लिए भी फ़ायदेमंद होती है। तो ग्लिसरीन मैंने इसमें ऐड की है। इसके बाद में आपको इसमें ऐड करना है रोज़ वाटर। मैंने डाबर का रोज़ वाटर ऐड किया है और ऐड करना है कच्चा दूध, रॉ मिल्क, और आपको अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है।
कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नेचुरल क्लींजर का काम करता है, स्किन को एकदम क्लीन कर देता है। कच्चा दूध हमारी स्किन को निखारने का भी काम करता है, दाग धब्बों को भी दूर करता है और ड्राई स्किन वालों के लिए भी फ़ायदेमंद है और नॉर्मल स्किन वालों के लिए भी फ़ायदेमंद है। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है वो इसमें दही ऐड करेंगे और अच्छे से आपको इसको मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करके इसको किस तरह से आपको फेस पर लगाना है वो मैं आगे वीडियो में शेयर कर रही हूँ। तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो अच्छे से आपको अपने फेस को वॉश करना है। फेस को वॉश करने के बाद में आपको ये face pack लेना है। आप इसको ब्रश या अपने हाथों की मदद से भी लगा सकते हैं। तो मैंने ब्रश से अप्लाई किया है। अच्छे से मिक्स कर लेना है एक बार और, और उसके बाद में पूरे फेस पर अप्लाई करना है। फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद ही आपको इसको अप्लाई करना है। जिस तरह से face pack लगाते हैं इस तरह से पूरे चेहरे पर इसको लगा लेना है। ये आपके चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो लाएगा, चमक लाएगा। multani mitti हमारी स्किन को टाइट करती है, झुर्रियों को दूर करती है। जैसे आंखों के नीचे फाइन लाइंस रिंकल दिखने लगे हैं समय से पहले, तो आप ये face pack बनाकर ज़रूर लगाएं। ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से ठीक कर देती है। जो भी झुर्रियाँ आ जाती, फाइन लाइंस रिंकल समय से पहले आपकी आंखों के नीचे दिखने लगे हैं, तो ये आपकी स्किन को टाइट बनाएगी, स्किन पर चमक तो लाती है, साथ में पिंपल और जो एक्ने हो जाते हैं उनको भी दूर कर देती है। जिनको बहुत ज़्यादा पिंपल मुहासे होते हैं उनसे स्किन पर जो सूजन हो जाती है पिंपल में, ये उनको बहुत हद तक ठीक करने में कारगर है, क्योंकि चंदन पाउडर ठंडा होता है और multani mitti भी ठंडी होती है। यदि आपको अपने पिंपल की जो सूजन हो जाती है उससे राहत पाना है तो आप ये face pack ज़रूर लगाएं। हमारी स्किन चाहे गोरी हो चाहे सांवली हो, लेकिन हेल्दी होना चाहिए। तो स्किन पर किसी भी तरह का पिगमेंटेशन, काले दाग धब्बे निशान नहीं होना चाहिए, स्किन एकदम क्लीन होना चाहिए। तो आपको स्किन केयर ज़रूर करना चाहिए। स्किन केयर करने से हमारा फेस हेल्दी रहता है और चेहरे पे चमक भी रहती है और किसी भी तरह के पिगमेंटेशन नहीं होते हैं। तो नेचुरल चीज़ों का ही यूज़ करना चाहिए। नेचुरल चीज़ें धीरे धीरे वर्क करती हैं और हमारे फेस पर ग्लो लाती हैं, नेचुरल तरीके से ग्लो लाती है। और जो मार्केट वाले केमिकल face pack facial मिलते हैं, यदि आप वो यूज़ नहीं करना चाहते हैं, नेचुरल चीज़ों का ही यूज़ करके अपनी स्किन केयर करना चाहते हैं, तो ये face pack ज़रूर अप्लाई करें। अच्छे से पूरे फेस पर लगाएं। मैंने सिर्फ फेस पर ही इसको अप्लाई किया है। आप इसे नेक पर भी ज़रूर लगाएं, गर्दन पर ज़रूर लगाएं, जिससे आपके फेस इवन दिखे। तो मैंने अभी सिर्फ फेस पर ही अप्लाई किया है और आप इसको हाथ पैरों पर भी लगा सकते हैं।
इसमें जो भी इंग्रेडिएंट मैंने ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल हैं। इसको मेन वुमेन दोनों ही लगा सकते हैं, इसको लड़के लड़कियां सभी लगा सकते हैं और इसको 12-13 साल से लेकर किसी भी एज के लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें नेचुरल चीज़ों का ही यूज़ किया है। ऐसा कोई भी इंग्रेडिएंट नहीं ऐड करा है जो आपको हार्म करे आपकी स्किन को। तो अच्छे से अप्लाई कर लेना है आपको। और इसको अप्लाई करने के बाद में आपको क्या करना है, इसको लगाने के बाद में आपको इसको कम से कम 20 मिनट तक इसी तरह से लगाकर छोड़ देना है। अच्छे से अप्लाई करें, 20 मिनट तक लगाकर ऐसे ही छोड़ देना है। जब 20 मिनट हो जाए तब आपको क्या करना है, तब आपको क्या करना है, अपने फेस को अच्छे से गीला करके अच्छे से मलते हुए आपको इसको रिमूव करना है। जब आप इसको अच्छे से लगाकर, अ, 20 मिनट तक रखेंगे, जब ये पूरी तरह से ड्राई हो जाए, और इसको लगाकर आपको बातें नहीं करना है क्योंकि ये ड्राई हो जाता है तो उससे हमारे फेस पर झुर्रियाँ आ जाती हैं। तो इसी तरह से लगाकर ऐसे ही छोड़ देना है। इसके बाद में आपको देखना है जब ये सूख जाए तब आपको क्या करना है, अपने फेस को थोड़ा गीला करके अच्छे से मलते हुए रिमूव कर लेना है। और आप देखेंगे फेस इंस्टेंट क्लीन हो जाएगा, इंस्टेंटली आपके फेस पर ग्लो आएगा, स्किन से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम को दूर कर देगा, चमक अलग ही चमक आ जाएगी आपके फेस पर। और आप देख सकते हैं मेरा फेस एकदम क्लीन हो गया है। इसी तरह से आप भी अपने फेस को क्लीन कर सकते हैं, चेहरे पर ग्लो ला सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.